हेलो दोस्तों, मैं हूं राघवेंद्र, आप सभी का Competition Community में स्वागत करता हूं। हम लोग आज से कंप्यूटर की एक नई सीरीज चालू कर रहे हैं। इस सीरीज में हम लोग पूरे कंप्यूटर को पढ़ेंगे, अच्छे से समझेंगे टॉपिक्स को, और साथ-साथ सारे क्वेश्चंस जो टॉपिक से रिलेटेड है, टॉपिक वाइज क्वेश्चंस को भी एमसीक्यू को सॉल्व करते रहेंगे। ऐसे सारे प्रश्न जो हमारे एग्जाम्स में आते रहते हैं और आए हुए हैं, उस सारे प्रश्नों को हम लोग सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो ये बहुत ही मज़ेदार सीरीज होने वाली है। साथ-साथ आप जानते हैं कि इसका इंपॉर्टेंस कितना है। हमारे सभी, लगभग सभी एग्जाम्स में कंप्यूटर एक कॉमन सिलेबस के रूप में जाना जाता है और होता है। कई एग्जाम तो ऐसे होते हैं जिसमें कंप्यूटर का वेटेज बहुत ज़्यादा होता है और वही हमारा को हमको पोस्ट दिलाता है, इसलिए कंप्यूटर आप छोड़ नहीं सकते। और आधुनिक समाज ऐसा हो चुका है कि कंप्यूटर जो है आपको जानना ही चाहिए। इसलिए हम पूरे जीरो से चालू करेंगे आज कंप्यूटर को और धीरे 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 सीरीज को कंटिन्यू करके पूरा कंप्लीट करेंगे। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले कंप्यूटर, आज की जो चर्चा है बेसिक रहेगी, एकदम बेसिक बेसिक पर चर्चा करेंगे और उससे रिलेटेड जो क्वेश्चन आए हुए हैं उस पर हम लोग फिर बात करेंगे। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कंप्यूटर के बेसिक के बारे में। तो ये है आपका कंप्यूटर, ठीक है, जानते ही होंगे, एक मॉनिटर होता है, एक सीपीयू होगा, कीबोर्ड्स होंगे, माउस होगा, ये सब बेसिक बेसिक चीजें होती हैं। तो देखिए सबसे पहले अगर कंप्यूटर की बात करें तो कंप्यूटर जो है ये ग्रीक भाषा का शब्द है, कंप्यूट से बना है। ठीक है, एक एक चीज को समझना है। सबसे पहले ये किस भाषा का शब्द है, तो ये ग्रीक भाषा का शब्द है। ग्रीक भाषा किससे बनी है, तो कंप्यूट, कंप्यूट से बना हुआ है। इसका मतलब होता है गणना करना, ठीक है, कैलकुलेट करना, गणना करना, गणना करना, गणना करना, ठीक है, गणना करना मतलब कैलकुलेशन करना, कैलकुलेट करना, इसका मतलब हुआ। ठीक है, इसके साथ साथ अगर देखें तो इसको और गणना करने वाली यंत्र के नाम से भी जाना जाता है। क्या बोलते हैं, गणना करने वाला या संगणक मशीन के नाम से भी जानते हैं। लिख देते हैं संगणक मशीन के नाम से जानते हैं, यानी कैलकुलेटिंग डिवाइस के नाम से भी जाना जाता है। कैलकुलेट करना समझते हैं क्या करता है। तो ये कंप्यूटर का बेसिक बेसिक चीज होगा कि ये ग्रीक भाषा से बना है, किससे बना है, तो कंप्यूटर सबसे बना है। और इसका मतलब क्या होता है, तो गणना करना होता है, कैलकुलेट करना होता है। ठीक है, अगर हम डेफिनेशन की बात करें कंप्यूटर की, तो कंप्यूटर एक, एक क्या है, इलेक्ट्रॉनिक, एक स्वचालित गणना करने वाली मशीन है, इलेक्ट्रॉनिक मशीन है, जो क्या करती है, इनपुट के रूप में डेटाज को लेती है, प्रोसेस करती है और उसके बाद आउटपुट के रूप में हमको रिजल्ट को प्रोवाइड करवाती है। तो मैं लिखता हूं पहले उस डेफिनेशन को डिकोड करेंगे आज और उससे देखेंगे उससे संबंधित कितने प्रश्न बन सकते हैं। तो चलिए पहले डेफिनेशन हम लोग क्लियर कर लेते हैं। देखिए क्या है कंप्यूटर, तो कंप्यूटर एक स्वचालित इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है मशीन है जो सूचनाओं, जो डेटा व निर्देशों को निर्देशों को इनपुट के रूप में ग्रहण करती है, इनपुट के रूप में ग्रहण करती है करती है। ठीक, देखिए मैं डेफिनेशन लिख रहा हूं, आगे जितने भी शब्द आ रहे हैं सबको हम लोग समझेंगे अभी। कंप्यूटर एक स्वचालित इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जो डेटा व निर्देशों को इनपुट के रूप में ग्रहण करती है, प्रोसेस तथा क्या करेगी उसका प्रोसेस करेगी, करके परिणामों को यानी रिजल्ट को, परिणामों को आउटपुट के रूप में, आउटपुट के रूप में प्रदान करती है। यही है आपका डेफिनेशन कंप्यूटर की। ठीक, तो ये याद रखना है, कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जो क्या कर देगी, जो डेटा और निर्देशों को इनपुट के रूप में ग्रहण करती है और प्रोसेस करके हुए डेटा को क्या करती है, सूचनाओं को, परिणामों को आउटपुट के रूप में हमको देगी। तो यहाँ पर मैं ऐसे मान के चलता हूँ कि हमको बहुत सारी चीज़ें इसमें क्लियर नहीं है और जीरो से हमको क्लियर करनी है। तो देखिए सबसे पहले हमको देखिए कंप्यूटर, तो कंप्यूटर में मैं बता चुका हूँ कंप्यूटर का मतलब क्या हुआ, कंप्यूटर से बना है और इसका मतलब होता है गणना करना, कैलकुलेट करना। ठीक है, क्या है एक स्वचालित, इसको समझना है एक, इलेक्ट्रॉनिक ये समझना है दो, है ना। मैंने कहा एकदम बेसिक से जीरो से लेकर चलेंगे। और क्या है मशीन, ये भी समझ लेते हैं तीन। ओके, जो डेटा, डेटा को समझ लेंगे ये चार चीज समझना है, डेटा क्या होता है, निर्देश क्या होते हैं पांच समझ लेंगे। ठीक है, और इनपुट समझेंगे ये क्या होता है छह। हालांकि इनपुट आउटपुट का एक अलग अपने आप में सेपरेट चैप्टर है, बट चूंकि बेसिक कर रहे हैं तो समझना पड़ेगा। इनपुट के रूप में ग्रहण करती है, मेरे ख्याल से ग्रहण करना मतलब आप समझते होंगे, ग्रहण करना मतलब स्वीकार करना, तो वो हो गया। तथा प्रोसेस, ठीक है, करके, प्रोसेस करके मतलब विश्लेषण करके, यानी ये हो जाएगा आपका पांच के बाद छह पॉइंट समझना है। परिणामों को, परिणाम मतलब रिजल्ट को आउटपुट, इसको समझना है आपका सात के रूप में हमको प्रदान कर दिया। यानी इस डेफिनेशन में हम लोगों को सात चीजों को समझना है, मोटा मोटी डिकोड करते हैं डेफिनेशन को। जीरो से चालू करेंगे और एकदम बेसिक से देखेंगे और कितने प्रश्न बनेंगे आप देखेंगे, अभी लगेगा कि सारे कई लोग पढ़ लेते हैं तो उनको लग रहा है कि अरे सर बहुत ईजी है ये सब चीज़ें तो, बट आप देखिए धीरे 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 जब ये चीज़ें क्या हो जाएंगी, कठिन होते चलेंगे। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले कंप्यूटर मैंने बता दिया एक स्वचालित मशीन है। ठीक है, कैसा है? स्वचालित। स्वचालित का मतलब होता है खुद से चलने वाली। ठीक है, तो खुद से चलने वाली, एक बार आप इलेक्ट्रिसिटी उसको दे दो, उसके बाद आपको डेटा इनपुट वगैरह कर दो, तो वो बाकी जो काम है वो खुद से कर लेती है। ठीक है, अगर आपने क्या कर दिया, इनपुट दे दिया फोर प्लस फाइव, उसके बाद आपको और बताना नहीं पड़ेगा कि ऐसे जोड़ो ऐसे जोड़ो। ठीक है, वो खुद ही क्या करेगी, इंस्ट्रक्शन के अकॉर्डिंग वो आपको प्रोसेस करके दे देगी, यानी खुद से चलती है। तो स्वचालित मशीन है, यानी खुद से चलने वाली मशीन। ठीक है, उसके बाद देखिए इलेक्ट्रॉनिक मशीन है। कैसी मशीन है? इलेक्ट्रॉनिक। देखिए इलेक्ट्रॉनिक कहने का मतलब होता है, इलेक्ट्रॉनिक से निकालिएगा इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन से निकालिएगा इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक। तो इलेक्ट्रॉनिक मतलब हुआ ऐसी मशीन जो इलेक्ट्रिक से चलती हो, उसको इलेक्ट्रॉनिक कहेंगे। ठीक है, तो जो अच्छा है इलेक्ट्रॉनिक का, देखो इलेक्ट्रिक का कई रूप हो सकते हैं, डीसी होता है, एसी होता है, तो जो भी रूप हो, इलेक्ट्रॉनिक कहने का मतलब है ऐसी मशीन जो इलेक्ट्रिक से चलती हो, उसको हम लोग इलेक्ट्रॉनिक मशीन कहते हैं। ठीक है, जैसे आप ऐसा समझें, जैसे आपके हाथ में अभी मोबाइल होगा, तो वो क्या चीज़ है, वो इलेक्ट्रॉनिक मशीन है कि नहीं, पहले सोचना है। ठीक है, मान लो ऑप्शन ऐसे ही आ गया, ठीक है, या फिर अपने जानने के लिए, जैसे आपके घर में फैंस है, फैन है ना, फैन, कूलर होगा, एसी होगा, क्या वो इलेक्ट्रॉनिक मशीन है? जी हाँ बिल्कुल है। ठीक है, वो इलेक्ट्रिक से चलता है तो हाँ चलता है, यानी इलेक्ट्रॉनिक है। ठीक है, तो ऐसा मशीन जो इलेक्ट्रिक से चलता है उसको इलेक्ट्रॉनिक मशीन कहते हैं। तो कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है, इलेक्ट्रिक, वो डिपेंड रहता है इलेक्ट्रिक आपका इलेक्ट्रिक आपका बिजली पर। तो याद रखिएगा इलेक्ट्रॉनिक मतलब क्या होगा, विद्युत पर चलने वाली मशीन, विद्युत पर। ठीक है, स्वचालित तो है मगर डिपेंड किस पे है, इलेक्ट्रिसिटी पर, यानी इसकी एक वीकनेस हो गई है। ओके, अगर इलेक्ट्रिसिटी अब अगर आप नहीं देंगे तो आपका कंप्यूटर नहीं चलेगा। तो याद रखिएगा ये इसकी वीकनेस यानी कमजोरी में आता है। ठीक, आगे जब क्वेश्चन बनाएंगे तो बहुत काम आएगा। तो इलेक्ट्रॉनिक मशीन का मतलब होता है विद्युत से चलने वाली मशीन। ऐसे आप सिर्फ कंप्यूटर के लिए ही नहीं, और भी जितने भी गैजेट आप आसपास देख रहे होंगे उसको आप देख ले। अब मान लीजिए आपने रखा है छिलनी, छिलनी समझते होंगे, जिसे आलू छिलते हैं, तो आलू छिलते हैं तो क्या वो इलेक्ट्रॉनिक मशीन है क्या? ठीक, तो एक बार ट्राई करके देखना, ठीक, उसमें इलेक्ट्रिक वगैरह नहीं लगता है, सीधा हाथ से ही छील देते हैं, तो वो इलेक्ट्रॉनिक मशीन नहीं है। तो ऐसे करके आइडेंटिफाई कर सकते हैं आप अपने घर के आसपास की चीज़ों को, जिसमें इलेक्ट्रिक है वो इलेक्ट्रॉनिक हो जाएगा। ओके, तो ये हो गया। तो कंप्यूटर का ये वाला लाइन हमारा समझ गया, कंप्यूटर एक स्वचालित, डिपेंडेंट किस पे है, इलेक्ट्रिक पे है, इलेक्ट्रॉनिक मशीन है। क्या है? मशीन। तो मशीन को भी समझ लेते हैं।
मशीन का मतलब देखो, एक सिंपल भा, भाषा में कहें तो मशीन उसको बोलते हैं जो हमारे काम को आसान कर देता है, उसको हम मशीन कहते हैं। ठीक है, मशीन मतलब ऐसा कुछ बड़ा चीज नहीं होता है। मशीन जनरली वैसे वैसे आपके आपके गैजेट्स को कहते हैं, वैसे इंस्ट्रूमेंट्स को कहते हैं जो हमारे काम को आसान करते हैं, वो सारा चीज मशीन है। ठीक है, आपने पिक्चर भी देखी होगी थ्री डी, उसमें भी कहता है मशीन वही है जो हमारे काम को ईजी करता है। तो जो ईजी करता है, जैसे आपने देखा आपके पास आपके पास क्या है, मान लीजिए पेन है, तो आपका काम ईजी हो जा रहा है, तो पेन मशीन है। ठीक है, बिल्कुल एकदम इसमें डाउट रहना नहीं। ठीक है, जैसे ये बोर्ड है, ये मेरा काम बहुत आसान कर दे रहा है, आपके तक पहुंचने के लिए बहुत अच्छा माध्यम है, मैं लिख के बता पा, पहुंच पा रहा हूँ, तो ये एक मशीन है। ओके, मशीन किस टाइप की है, तो कंप्यूटर किस टाइप की है, तो इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रिक से चलती है, इसलिए इसको इलेक्ट्रॉनिक मशीन कहते हैं। तो मशीन क्या होता है, जो मानव के कामों को, जो मनुष्य के कामों को आसान कर दे, जो यह मैं हमारा लिख देता हूं, हमारे कार्यों को कार्यों को आसान कर दे, आसान, उसे हम मशीन कहते हैं। ओके, तो हमने यहां तक समझ लिया। ओके, ये हो गया कंप्यूटर एक स्वचालित इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जो क्या कर दी है, जो डेटा व निर्देशों को इनपुट के रूप में ग्रहण करती है। अब समझते हैं ये ये डेटा क्या है और निर्देश क्या है। डेटा और ये इंस्ट्रक्शन को क्या करती है, ग्रहण करती है। पहले आपको अगर काम करवाना है उससे तो इनपुट देना पड़ेगा। जब हम कुछ चीज देते हैं ना कंप्यूटर को, इंस्ट्रक्शन देते हैं, डेटा देंगे, तो उसको क्या बोलते हैं, कंप्यूटर के लैंग्वेज में इनपुट कहा जाता है। इनपुट मतलब उसको कुछ देना है, कुछ काम बताना है, तब तो करेंगे, है ना। तो सबसे पहले डेटा समझ लेते हैं, डेटा क्या है। देखिए डेटा की बात करें, ठीक है, हिंदी में डाटा भी बोल देते हैं, वैसे डेटा सही प्रोनाउंसिएशन है। तो डेटा देखो, डेटा क्या होता है, आपके इंफॉर्मेशन, सूचनाओं, आपके इंस्ट्रक्शन का ऐसा समूह जो अव्यवस्थित हो, उसको हम लोग डेटा कहते हैं। ठीक है, सूचनाओं या निर्देशों ज्यादा सही रहेगा, निर्देशों या आदेशों, आदेशों का ऐसा संग्रह जो अव्यवस्थित हो, अव्यवस्थित, अव्यवस्थित हो, उसको उसको हम लोग क्या कहेंगे, हम लोग डेटा कहते हैं। मतलब कहने का तात्पर्य ये हुआ कि डेटा क्या है, अव्यवस्थित है, अव्यवस्थित। ठीक है, जैसे आप एक एग्जांपल समझे, जैसे आप लोगों ने रीजनिंग के एग्जाम वगैरह देते होंगे, ठीक है, तो अलग अलग चीजें लिखा होता है। जैसे मैंने लिखा आम राम है खाता, ठीक है, ऐसा लिखा हुआ है, ठीक, एक एक एग्जाम्पल के रूप में ले रहे हैं। तो ये क्या है, ठीक है, ये आदेश है, निर्देश है, ये आपके क्या है, इंफॉर्मेशन है, कैसे है, तो अव्यवस्थित है, ठीक है। इसी को जमाना है, देखो डेफिनेशन में लिखा है क्या करना है, डेटा को लेता है और क्या करता है, इसको प्रोसेस करता है, जमाता है, और जमाने के बाद क्या करता है, आउटपुट देता है। तो इसका मेन काम क्या है, यही गणना करना, मतलब कैलकुलेट करना, मतलब क्या, इसको व्यवस्थित रूप से जमाएगा वो, ठीक है। कि जैसे ये जैसे लिखा है, उल्टा सीधा लिखा है, इसको कैसे कर देगा, तो राम, अच्छा मुद्दा ये है कि ये क्या है, तो ये ही है डेटा, ठीक है, इसी को हम लोग क्या बोलेंगे, डेटा बोलेंगे। यानी अव्यवस्थित रूप जो होता है हमारे यहाँ सूचनाओं का जो होता है, हमारे यहाँ दो आदेशों का व्यवस्थित रूप, निर्देशों का व्यवस्थित, उसी को हम लोग डेटा कहते हैं। जैसे एक और एग्जाम्पल देखिए, मान लीजिए मैंने ऐसे कहा कि ये four four plus three three, ठीक, इस ये है, तो ये अव्यवस्थित ही है, इसको ये प्लस लिखा हुआ है, ये तो अभी जमा नहीं है, इसको जमा के अगर रिजल्ट दे दे ऐसे, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, ये व्यवस्थित हो गया, दोनों को जोड़ने के बाद ये पूरा को कैलकुलेट करके एक लाइन में आ गया, तो ये क्या हो गया, हमारा इंफॉर्मेशन हो गया, सूचनाएं हो गई। तो डेटा मुद्दे की बात है, डेटा क्या होता है, तो अव्यवस्थित रूप होता है, उसी को हम लोग डेटा कहते हैं, ठीक है। निर्देश क्या होता है, जो हम इंस्ट्रक्शन, जो आदेश देते हैं कंप्यूटर को, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, निर्देश या इंस्ट्रक्शन के जो कोड होते हैं, जो क्योंकि कंप्यूटर को बताएंगे नहीं तो करेगा कैसे, तो डेटा याद रखिएगा अव्यवस्थित रूप होता है। यहीं पर देखना आगे हम लोग काम आएगा ये। तो डेटा के बाद अगर क्या हुआ, डेटा, अब कंप्यूटर की भागीदारी क्या है इसमें, तो कंप्यूटर इसी को लेता है, जैसे मैंने अभी बताया, कंप्यूटर डेटा और निर्देशों को लेगा हमसे, चूंकि डेटा आप समझ गए कि ये अव्यवस्थित रूप है, इसी को व्यवस्थित करना, ठीक है, व्यवस्थित करना क्या करना है, प्रोसेस करना है, और उसके बाद क्या करना है, आउटपुट देना है। तो जब ये प्रोसेस कर लेता है तो यहीं पर हम समझ लेते हैं, प्रोसेस डेटा को हम लोग सूचनाएं कहते हैं, क्या बोलते हैं, सूचना कहते हैं या इंफॉर्मेशन कहते हैं, इंफॉर्मेशन कहते हैं, ठीक है, इंफॉर्मेशन कहते हैं। सूचनाएं जो प्रोसेस हो जाते हैं, डेटा, डेटा जब व्यवस्थित हो जाता है उसी को हम लोग इंफॉर्मेशन कहते हैं। और इसी डेटा का जब उपयोग कर, इंफॉर्मेशन प्राप्त करके जब हम इसका प्रयोग करते हैं उसको हम लोग ज्ञान कहते हैं। तो याद रखिएगा ज्ञान क्या होता है, तो ज्ञान सूचना, डेटा से बना सूचना, और सूचनाओं का जब व्यवहारिक प्रयोग होता है उसी को हम लोग ज्ञान कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक। तो डेटा से फिर क्या बनेगा, सूचना। सूचनाएं क्या होती हैं, तो व्यवस्थित रूप, ठीक है, आदेशों का, निर्देशों का व्यवस्थित रूप ही क्या कहलाती है, सूचनाएं कहलाती हैं, यानी इंफॉर्मेशन कहलाती है। ओके, तो इसको याद रखिएगा, डेटा से फिर सूचना बनेगा, और यही मूल काम है। डेटा को क्या करना है, इसको ठीक करना है, मैनेज करना है, व्यवस्थित करना है और सूचना में बदलना है, ठीक है, और आउटपुट देना है। तो हम लोग फिर इस मुद्दे पे आते हैं। तो डेटा हम समझ गए कि अव्यवस्थित रूप होता है, निर्देश जो आदेश हम देते हैं उसको निर्देश कहते हैं, उसको क्या करेगा, इनपुट के रूप में ग्रहण करेगा। अब यहाँ पर इनपुट भी समझ लेते हैं। देखिए इनपुट। देखिए कंप्यूटर की एक भाषा है, ठीक, जैसे हम आपको बोले कि हम एक आदेश दे रहे हैं ऐसे, तो हम उसको आदेश बोल देते हैं, ठीक है। कोई कुछ बोल दे रहा है तो काम, काम जा बेटा ये काम करके आना, तो हम बोले काम करके आना, तो ये मेरा शब्द है, ठीक है, या घर वालों का शब्द है। जब बेटा काम बूता करके आना, तो ये काम बूता किसी और के शब्द हो जाएंगे। वैसे ही कंप्यूटर के शब्द हैं। जब ये इनपुट का मतलब हुआ कि जो अब हम आदेश देते हैं, कंप्यूटर को दिया जाने वाला इंस्ट्रक्शन जो होता है, आदेश जो होता है, वो इनपुट कहलाता है, और जिस माध्यम से देते हैं उस माध्यम को हम लोग डिवाइस कहते हैं। तो इनपुट डिवाइस हो जाएगा। तो ये काफी बड़ा चैप्टर है, पढ़ेंगे, पहले देख लीजिए। कंप्यूटर को, को दिया जाने वाला आदेश, आदेश को हम लोग क्या बोलते हैं? इनपुट कहते हैं। और कंप्यूटर की भाषा में इसको इनपुट कहते हैं, है ना, हमारी भाषा में आदेश कह दिए, ठीक। तो याद रखिएगा। या फिर क्या कहते हैं, ऑर्डर बोल दिए, इंग्लिश में क्या बोलते हैं, ऑर्डर दे रहे हैं, मगर कंप्यूटर की भाषा में इसको क्या बोलेंगे, इनपुट बोलेंगे, ठीक है। बात वही है, जब आप ऑर्डर देते हो, ठीक है, या इंस्ट्रक्शन देते हो, निर्देश देते हो, कंप्यूटर में उसको बोलते हैं इनपुट देना, ठीक है। क्या बोलते हैं उसको, इनपुट देना। तो इनपुट देना मतलब कंप्यूटर को दिया जाने वाला आदेश, निर्देश, ठीक है, ये क्या कहलाता है, इनपुट कहलाता है कंप्यूटर की लैंग्वेज में, ठीक है। और जिसके माध्यम से दिया जाता है, जिसके माध्यम से दिया जाएगा उस माध्यम को इनपुट डिवाइस कहते हैं, ठीक है। क्या बोलेंगे, इनपुट डिवाइस कहेंगे। तो इनपुट डिवाइस क्या हुआ, तो इनपुट डिवाइस बहुत सारे हो गए, कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, ठीक है, बहुत सारी चीजें हो गई, उसको तो अलग चैप्टर में पढ़ना, अभी बेसिक देख रहे हैं। इनपुट से बनेगा इनपुट डिवाइस ना, इनपुट से क्या बनेगा, इनपुट डिवाइस। तो जिस माध्यम से देंगे उसको क्या बोलेंगे, इनपुट डिवाइस, क्योंकि कुछ तो माध्यम होगा, क्योंकि देखिए हमारे जो माध्यम है हिंदी आप समझते हैं, हम समझते हैं, तो हम लोग को कोई माध्यम की जरूरत नहीं है, मगर कंप्यूटर हमारी भाषा नहीं समझता है, ठीक है, वो बाइनरी लैंग्वेज समझता है, जीरो वन में कैलकुलेशन करता है, हमको चेंज करना पड़ेगा, इसलिए हमको एक मीडिएटर की जरूरत होती है और वही मीडिएटर माध्यम कहलाएगा। तो इनपुट कैसे लेगा, तो इनपुट तो हम देंगे, तो एक डिवाइस होगा, वो डिवाइस क्या करेगा, हमारे दिए गए इंस्ट्रक्शन को उसकी लैंग्वेज में चेंज कर देगा, कन्वर्ट करेगा, है ना, तो ट्रांसलेट वगैरह करेगा, वही हो गया इनपुट डिवाइस, ठीक। तो आगे हम बाद में जब हम इनपुट में पहुंचेंगे तो उसको अच्छे से करेंगे, कौन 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 होते हैं, कैसे होते हैं, एक एक चीज को हम लोग पूरा क्लासीफाई करेंगे। तो पहले समझिएगा इनपुट, ठीक है। इनपुट क्या होता है, कंप्यूटर को दिया जाने वाला आदेश क्या कहलाता है, इनपुट कहलाता है। तो इनपुट ये हो गया इनपुट के रूप में ग्रहण करता है, यानी जो आप अव्यवस्थित सूचना है उसको जो दिए, ठीक है, या इंफॉर्मेशन दिए, जो निर्देश दिए, उसको क्या किया, वो ग्रहण किया। इनपुट मतलब ग्रहण किया। करने के बाद करती है, उसके बाद क्या करती है, उसको प्रोसेस करती है। प्रोसेस करना मतलब उसी को व्यवस्थित रूप से जमाना, ठीक है, जो आपने इंस्ट्रक्शन दिया है इसके अकॉर्डिंग काम करना, ठीक है, उसको क्या करना, प्रोसेस करना। और परिणाम जो है, परिणाम, प्रोसेस समझे, प्रोसेस मतलब क्या करना, डेटा को व्यवस्थित रूप से जमाना, व्यवस्थित डेटा को डेटा को व्यवस्थित रूप से जमाना, या तो फिर और क्या हो जाएगा, या क्या हुआ, इनपुट जो है दिया गया इनपुट के माध्यम से, यानी निर्देशों निर्देशों के अनुरूप अनुरूप कार्य करना, ठीक है, इसी को प्रोसेस कहेंगे, ठीक है। प्रोसेस ऐसा समझिए ना, जैसे प्रोसेस मतलब सोचना, आपने जैसे बोल दिया दो और दो जोड़ने के लिए, तो जो कंप्यूटर जो है आप सोचते हैं ना कि दो और दो कैसे हुआ चार, तो वो जो सोचता है उसी को हम लोग प्रोसेस बोलेंगे, ठीक है। प्रोसेस किया और उसके बाद जो भी उसको समझ में आया परिणामों को क्या देगा, परिणामों को आपको देगा, और देगा तो मैंने बोला कि उसकी लैंग्वेज हम समझ नहीं पाएंगे, और समझाने के लिए देखो ये आउटपुट है, ठीक है। जो देता है परिणाम उसको आउटपुट कहा जाता है, और जिसके माध्यम से देगा उसको आउटपुट डिवाइस कहेंगे, उसको भी लिख देते हैं आउटपुट। ये आउटपुट क्या है, तो कंप्यूटर कंप्यूटर द्वारा दिया जाने, कंप्यूटर द्वारा दिया जाने वाला परिणाम, परिणाम को हम लोग कंप्यूटर की भाषा में आउटपुट कहते हैं, आउटपुट, ठीक है। किसी ने मान लीजिए आपसे पानी मांगा, बेटा पानी लेकर आना, ठीक, उसने इनपुट दिया, कंप्यूटर की भाषा में क्या दिया, इनपुट दिया, और आपने बोला नहीं लाऊंगा जा, ठीक है, तो आपने क्या कर दिया, प्रोसेस किया, सोचा कि बहुत भारी दूरिया में है, ठीक है, भारी चला के पानी लेना पड़ेगा, नल से हाथ पैर पिराने लगेगा, तो आपने प्रोसेस किया और बोल दिया नहीं लाऊंगा जा, तो नहीं लाऊंगा जा वो क्या हुआ, आपने बता दिया, हमारी लैंग्वेज में तो हो गया, मगर कंप्यूटर की लैंग्वेज उसको आउटपुट कहेंगे, ठीक है। तो आउटपुट क्या हो गया, आउटपुट यानी जो परिणाम आए उसको कंप्यूटर की भाषा में क्या बोलेंगे, जो कंप्यूटर जो परिणाम को देता है उसको आउटपुट कहेंगे। फिर से वही बात, क्योंकि उसकी भाषा हम समझते नहीं है, तो क्या होगा, हमको लगेगा आउटपुट डिवाइस, ठीक है, क्या लगेगा, आउटपुट, आउटपुट डिवाइस। तो आउटपुट डिवाइस क्या होता है, तो जिस माध्यम से हमको परिणाम कंप्यूटर के प्राप्त होते हैं उसी को आउटपुट डिवाइस कहते हैं, ठीक। मैं लिख नहीं रहा हूँ, वो तो बता दे रहा हूँ भले कंप्यूटर, क्योंकि आउटपुट डिवाइस फिर से वही बातें हैं, माउस हो गया, मॉनिटर हो गया, ये सब तो पढ़ना ही है, प्रिंटर हो गया, प्रिंटर तो बहुत बड़ा चैप्टर है, उसमें से बहुत सारे प्रश्न भी बनेंगे, सब पे हम लोग चर्चा करेंगे। तो आउटपुट डिवाइस क्या होगा, जो कंप्यूटर के जो परिणाम आए हैं जिस माध्यम तक, जिस माध्यम से हम तक पहुंचते हैं उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, आउटपुट डिवाइस कहेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें कंप्यूटर की इतनी डेफिनेशन में आपको पढ़नी है, ठीक है, ये है हमारे डेफिनेशन। तो इतना को डिकोड करना है, एक एक चीज़ को समझना है कि कंप्यूटर एक स्वचालित इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जो डेटाज को, निर्देशों को इनपुट के रूप में ग्रहण करता है और प्रोसेस करने के बाद क्या करेगा, आपको परिणामों को आउटपुट के रूप में प्रदान करेगा। इससे कुछ चीज़ें हिडन है, उसको भी समझना है। देखिए इसी से समझ में आता है डेफिनेशन की कि कंप्यूटर के आधारभूत कार्य क्या है, मतलब बेसिक कार्य क्या है उसका, ठीक है। जैसे हमने सबसे स्टार्ट किया था ना कि गणना करना है, तो गणना करना हमने पढ़ा, मगर उसके बाद भी आप देखिए उसका बेसिक काम क्या है, तो बेसिक काम यहीं से निकल जाएगा, ठीक है। देखो क्या काम है, सबसे पहले क्या कर रहा है, ले रहा है, इंस्ट्रक्शन को ले रहा है। पहला काम तो इनपुट करना उसका क्या हो गया, बेसिक काम हो गया, ठीक है। दूसरा क्या कर रहा है, प्रोसेस कर रहा है, ठीक है। अब यहीं पर समझिएगा, यहीं पर एक खेला हो जाता है, ठीक है। उसके बाद एक तो आउटपुट करें, आउटपुट देना ये भी तो बेसिक काम है। देखो इनपुट ले लिया, आउटपुट दिया ही नहीं, ठीक है। मान लो कोई ऑर्डर दिया, आप सुन लिया, कुछ बोले ही नहीं, तो फिर थोड़ा दिक्कत हो जाएगा ना। तो आउटपुट, तो उसका मतलब ही क्या हुआ फिर, आउटपुट नहीं देगा तो फिर वो काम का ही नहीं, आउटपुट दे, इनपुट नहीं दोगे तो काम कैसे करेगा, और प्रोसेस नहीं करेगा तो फिर मतलब ही क्या है, फिर डब्बा है वो फेंक दो उसको, है कि नहीं। तो ये तीनों जरूरी है। मगर एक चीज समझिए, यहाँ पर, यहाँ पर तीनों के बीच में एक और चीज आता है जो बार बार पूछा जाता है कि आधारभूत काम क्या है, यानी बेसिक काम क्या है इसका। सॉरी, ये तो क्वेश्चन आ गया, कंप्यूटर का आधारभूत यानी बेसिक काम क्या है। और जो मन करे वो करवा लो, गाना सुन लो, पिक्चर देख लो, जो करना है करो, मगर बेसिक जो काम है, बेसिक कार्य क्या है। तो सबसे पहले जो है उसको लिख लेते हैं। मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा, इनपुट है, इनपुट करना बिल्कुल, इनपुट के बिना काम ही नहीं चलेगा। दूसरा क्या हो सकता है, तो क्या होगा, प्रोसेस, प्रोसेस, और एक होगा आउटपुट। यहां पर एक चीज समझने वाली है, अब आप समझना, प्रोसेस करना है, आपने इनपुट दिया और प्रोसेस करना है, तो अगर मान लो ये सर इजी देखो समझ ऐसे, मान लीजिए मैंने ये कहा कि दो और दो को जोड़ो, तो वो खट से जोड़ के दे दिया चार, मगर मैंने यहीं पर कहा ये multiply four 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 multiply four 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 five ऐसे करके, अब इसको मल्टीप्लाई करो। आपको भी कहेंगे तो आप भी थोड़ा समय लेंगे, समय लेके क्या करेंगे, लिखेंगे, उसको जोड़ेंगे, यानी समय लगेगा इसको कैलकुलेशन करने में। तो सेम चीज़ें तो कंप्यूटर के साथ भी है ना, उसको भी तो समय चाहिए सब चीज़ें कैलकुलेट करने के लिए, ठीक है। वो भी तो एनालिसिस करेगा कैसे काम करना है, ठीक है, कि मतलब इस पर कैसे वर्क होगा। तो बड़ा डेटा आएगा, बड़ी चीज़ें, बड़ी बड़ी समस्याएं आएंगी, तो उसको समय लगेगा, और समय लगेगा, आपने इनपुट दिया, तुरंत प्रोसेस तो हो नहीं सकता है, तो वो क्या करेगा, उसको थोड़ी देर के लिए ही सही स्टोर करके तो रखेगा। मान लो बहुत बड़ा चीज कैलकुलेशन है तो पार्ट्स पार्ट्स में कैलकुलेट करेगा, है ना, तो स्टोर तो करेगा ना, स्टोर करना ही पड़ेगा उसको, ठीक है। कैसे प्रोसेस करने के लिए कहीं ना कहीं स्टोरेज तो होगा ना, तो याद रखिएगा स्टोर, जो स्टोर करना ना, याद रखिएगा स्टोर करना जो है ये भी इसका बेसिक वर्क है, ठीक है, करना ही उसकी मजबूरी है, ठीक है। इस पे यहां से समझिएगा, प्रोसेस करने के लिए उसको स्टोर करना पड़ेगा, समस्याएं बड़ी होंगी तो करना पड़ेगा। और यही स्टोर में भी दो प्रकार हो जाता है, एक होता है प्राथमिक और एक होता है द्वितीयक, ठीक है। तो जब स्टोरेज डिवाइस हम पढ़ेंगे तो उसमें पढ़ेंगे मेमोरी, जो पढ़ेंगे प्राथमिक मेमोरी और द्वितीयक मेमोरी। प्राथमिक मेमोरी इसलिए देखो, प्राथमिक इसलिए हो गया क्योंकि जरूरी है, क्योंकि उसको देखो प्रोसेस करने के लिए अस्थायी रूप से चाहिए, है ना, वो उसको जरूरत नहीं है, ठीक है, अस्थायी चाहिए तो अस्थायी वाला हो प्राथमिक हो जाएगा, ठीक है। द्वितीय का हो जाएगा, मान लो उसको परमानेंट चाहिए, रखना है आपको, तो द्वितीय का यूज करेंगे। तो हम उसको बाद में देखेंगे ये सबको, प्राथमिक द्वितीय कैसा वैसा, बट अभी बेसिक जो काम है उसको समझिए।
इनपुट तो सही है, ओके, कोई दिक्कत नहीं है, बिना आदेश के हम वो काम करेगा नहीं। उसके बाद स्टोर तो होगा ना, स्टोर करना ही पड़ेगा, तब तो प्रोसेस करेगा, धीरे धीरे करेगा। और प्रोसेस करने के बाद क्या आएगा, आउटपुट। यही आधारभूत काम है, बाकी उसका बहुत सारे काम है, ठीक है, काम तो बहुत सारे हैं, सब चीज में काम करता है, बट बेसिक काम आपसे पूछिए तो ये इसके बेसिक काम जो कि डेफिनेशन से निकल के आ रहा है, ठीक है, इसको ध्यान में देना है। उसके साथ साथ देखें, ठीक, इसके साथ साथ और देखिए बेसिक में देखो, एक होता है हार्डवेयर, ठीक, और एक होता है सॉफ्टवेयर, ठीक है, एक होता है प्रोग्राम, ठीक है, ये सब आप सुनोगे पढ़ोगे, ठीक। तो देखो सबसे पहले हार्डवेयर देखिए, हार्डवेयर बहुत जानते होंगे, सब लोग जानते होंगे, जिसको छू सकते हैं देख सकते हैं उसको क्या बोलते हैं, हार्डवेयर कहते हैं, ठीक है। तो हार्डवेयर जो होता है कंप्यूटर के ऐसे पार्ट्स होते हैं जिसको छू सकते हैं देख सकते हैं, ठीक है। तो छूना देखना ये क्या हो गया, भौतिक चीजें होती हैं, ठीक है, जो चीजें भौतिक रूप से प्रेजेंट होती हैं उसको ही हम लोग देख सकते हैं ना जी। ये जग भौतिक है, माया है बोलते हैं ना, और भौतिकी भी, भौतिकी भी पढ़ते हैं। तो जो चीजें छू सकते हैं देख सकते हैं उसको हम लोग भौतिक कहते हैं, भौतिक। जिसको हम देख सकते हैं उसको मूर्त भी कहा जाता है, याद रखिएगा, ऐसे भी प्रश्न आते हैं। मूर्त का मतलब होता है, मूर्त मतलब समझिए मूर्ति, मूर्ति। तो मूर्त मतलब ऐसी वस्तुएं जिसको हम देख सकते हैं, ठीक है, अपनी नग्न आंखों से हम लोग देख सकते हैं उसको मूर्त कहते हैं, ठीक है। अब आंखें बंद कर लोगे तो नहीं दिखेगा। और अमूर्त किसको कहते हैं, तो ऐसी चीजें जिसको अमूर्त नहीं बनती। अमूर्त मतलब हम लोग मन में सोच सकते हैं भले, बट उसकी मूर्ति नहीं छू नहीं सकते, देख नहीं सकते। तो सॉफ्टवेयर होगा अमूर्त, क्या हो जाएगा, अमूर्त, ठीक। आत्मा समझो नहीं, आत्मा को देख पाओगे क्या, है नहीं ना। तो सॉफ्टवेयर ऐसी चीजें जिसको छू और देख नहीं सकते वो सॉफ्टवेयर कहलाते हैं, और जिसको छू सकते हैं देख सकते हैं उसको हार्डवेयर कहलाते हैं। चर्चा करनी है हार्डवेयर कौन कौन से कैसे कैसे, जैसे मैं कंप्यूटर दिखाया, जो जो दिख रहा था वो सब छू देंगे, ठीक है, ज्यादा ढपेल देंगे, ठीक है। तो भौतिक और क्या होता है, मूर्त होता है। तो याद रखिएगा ये हार्डवेयर होगा। सॉफ्टवेयर क्या होता है, तो सॉफ्टवेयर अंदर के जो प्रोग्राम होते हैं उसको सॉफ्टवेयर कहते हैं। प्रोग्राम क्या होता है, आदेशों का, निर्देशों का समूह, निर्देशों का समूह जो होता है उसको हम लोग प्रोग्राम कहते हैं। जैसे कंप्यूटर को प्रोसेस करना है, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर प्रोसेसिंग मैंने आपको बताया था, प्रोसेस, तो प्रोसेस में कुछ भी कर दे, ठीक है। मान लीजिए आपने कहा, ध्यान देना थोड़ा सा, मैंने कहा चार प्लस पाँच ये है, और आपने उसको कुछ बताया नहीं है, ठीक, तो ये प्लस को उसको उसका प्रोसेस पता ही नहीं, तो प्लस को गुणा कर दे, भाग कर दे, ठीक है, घटाव कर दे, कुछ भी कर सकता है। तो आपको बताना तो पड़ेगा ना कि इसमें क्या करना है, प्लस का मतलब क्या होता है, जोड़ना होता है, कैसे होता है। तो प्रोसेसिंग कैसे करनी है, देखिए एक होता है कि जा बेटा पानी ले आ, ठीक है, और एक बता बताना होता है जा बेटा यहाँ से पानी ले आ, ओके। तो ये दोनों में अंतर है।
तो प्रोसेस ये बताना पड़ेगा कंप्यूटर को कि आपको प्रोसेस भी कैसे करना है। तो याद रखिएगा, देखिए प्रोग्राम्स जैसे बनाए जाते हैं उसमें हर चीज़ होती है, हाँ, हर चीज़ आपको बताना पड़ता है कि इस तरह से अगर आएगा तो इस तरह से कैलकुलेशन करना है, इस तरह से प्रोसेस करना है, यानी उसमें फीड की जाती है मेमोरी, उसको बताना पड़ता है कि जैसे आपको ये, ये इस तरह से अगर समस्या आए तो इस प्रकार से समाधान करना है। क्लियर है? तो याद रखिएगा सुपर कंप्यूटर को छोड़कर, ठीक है, क्योंकि उसमें एनालाइजिंग का एनालाइज, एनालाइज भी करने का गुण होता है। तो जनरली जो कंप्यूटर होता है उसमें को प्रोसेस करना भी बताया जाता है कि कैसे प्रोसेस करना है आपको, और उस प्रोसेस को कैसे बताएंगे तो उसमें प्रोग्राम का क्या किया जाता है, प्रोग्राम जोड़ दिए जाते हैं, ठीक है। आप लोगों ने जावा, जावा स्क्रिप्ट, ठीक है, आपका पाइथन, उसके बाद सी प्लस प्लस, ये जो प्रोग्राम पढ़ते हैं उसमें क्या होता है, तो एक बार एक समझे, थोड़ा सा मैं थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेके चल रहा हूँ, एक बार ऐसे ही समझ लेना। पढ़ोगे आगे C plus plus, Java, JavaScript पढ़ते हैं ना, एच टी एम एल वगैरह, उसमें क्या होता है, एक प्रोग्राम लिखते हैं अंग्रेजी में, ठीक है, वो एक्चुअली मैं वो समझाने के लिए है। और उसमें हमने लिख दिया कि अगर कोई मान लीजिए ऐसा आया फोर और प्लस, और ये मान लो इसका साइन है, इसका मतलब जोड़ना होता है, ठीक है, तो प्रोसेस करना भी हम सिखाते हैं, और उसको कैसे सिखाएंगे तो प्रोग्राम बना बना के कंप्यूटर में डाला जाता है, और उसी को क्या करें, जब हम ग्रुप बना देते हैं, बहुत सारे चीज़ें उसमें जोड़ देते हैं, उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, प्रोग्राम करेंगे। तो प्रोसेस करने के लिए जो निर्देशों का समूह होता है उसी को प्रोग्राम कहते हैं। बहुत अच्छे से याद रखिएगा, ठीक है। तो मैं लिख देता हूं, प्रोसेस करने के लिए। आपने कभी सोचा, सोचा होगा ना कि ये प्रोसेस करता कैसे है, अपने मन से कर लेगा, तो उसमें तो चेतना है ही नहीं, है ना, मतलब उसमें स्वविवेक की शक्ति नहीं है, ठीक है, उसमें आपका फीलिंग्स नहीं होती है, तो कैसे करता है। इंसान में एक ही चीज़ बची है, ठीक है, वो भी एआई लेके जा रहा है, तो फीलिंग्स नहीं होती उसमें, है ना, मतलब उसमें भाव, भाव नहीं होता, प्यार नहीं कर सकता है वो, ठीक है, नफरत नहीं कर सकता है, मार नहीं सकता है, ओके। तो यही चीज़ उस, मगर उसको प्रोसेस करना बताना पड़ेगा, ठीक। तो ये प्रोसेस करने के लिए हमको क्या डालना पड़ता है, प्रोग्राम डालना पड़ता है। बिना प्रोग्राम के वो समझ लीजिए कोई काम नहीं करेगा, प्रोसेस कैसे करेगा, ठीक है, अपने मन से थोड़े करेगा, बोले ना उसमें मन तो है ही नहीं। तो याद रखिएगा प्रोग्राम जो होता है क्या होता है, प्रोसेस करने के लिए निर्देशों का जो समूह होता है उसको प्रोग्राम कहते हैं। तो कुछ बेसिक बेसिक बातें हैं, हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, प्रोग्राम। उसके अलावा आप जैसे मैंने स्टार्टिंग में स्टार्ट में बताया, अब ये तक मेरे को ऐसा लगता है कि आप जानते होंगे, ये मॉनिटर कहलाता है, ये सीपीयू कहलाता है, सीपीयू को ब्रेन भी कहते हैं, कंप्यूटर का ये मस्तिष्क है, ये आपका कीबोर्ड है, ये माउस है, इस पे हम लोग विस्तार से चर्चा करेंगे। मगर चर्चा करने से पहले, ठीक है, ये तो चलिए बेसिक हो गया, कुछ और चीज़ें मैं बताता हूँ, जैसे कंप्यूटर ग्रीक भाषा सब, इसके लिए ना हम लोग ना इंटरनेशनल इसकी जागरूकता के लिए है ना विश्व अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस मनाते हैं कंप्यूटर के लिए दो दिसंबर को, ठीक है, क्योंकि लोग जागरूक हैं, जाने थोड़ा सा। और सबसे ज़्यादा कंप्यूटर सबसे पहले शुरुआत भी तो अमेरिका से हुई थी, तो अमेरिका से में ही सबसे ज़्यादा कंप्यूटर मिलेंगे। तो ये कुछ बेसिक बातें हो गई। इसके बाद हम लोग देखेंगे आज का ये जो कंप्यूटर आपको दिख रहा है वो उसका इतिहास कैसा रहा, वो कैसे यहाँ तक आया, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में हम इस पर चर्चा करेंगे कि ये इसकी जनरेशन क्या है, कोई कैसे ये डेवलप हुआ और कहाँ से आया, ठीक है। तो अगली क्लास में चर्चा करेंगे। हमने बेसिक समझा और उस बेसिक पर हम देखते हैं कि कितने प्रश्न बना सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आइए चर्चा करते हैं सबसे पहले बेसिक पे, और मैं उम्मीद करता हूं कि आपसे सारे प्रश्न बन जाएंगे, ठीक। चलिए पहला प्रश्न है, विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? ठीक है, ये मैं फिर से बोल दूं, ये सारे प्रश्न आए हुए हैं किसी न किसी एग्जाम में, तो आपको बहुत हेल्प करेंगे, किसी पैटर्न के प्रश्न आने वाले हैं। तो विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस 2 दिसंबर को मनाया जाता है। ठीक है, हमारे यहाँ 2001 में एन आई I T जो है संस्था है, उसने क्या किया, जागरूकता के लिए स्टार्ट किया ये, ये पहलू, ये पहल, और उसके बाद पूरे विश्व में मनाना चालू हो गया। ठीक है, तो याद रखिएगा, इनमें से कोई एक कंप्यूटर की प्रमुख क्रिया नहीं है। अब देखो, तो मैंने आपको बताई थी, डेटा इनपुट बिल्कुल है, इनपुट करना उसका काम ही है। उसके अलावा डेटा प्रोसेसिंग बिल्कुल है। ठीक है, डेटा संग्रहण, संग्रहण में बोला बताया था प्रोसेसिंग से पहले संग्रहण ही होगा, ठीक है, तब तो प्रोसेस करेंगे। ठीक, अच्छा, और उसके बाद डेटा विश्लेषण, डेटा एनालाइजिंग इसकी प्रक्रिया है, मैं ये कर देता हूँ इससे, ये डेटा एनालाइजिंग नहीं है, ठीक, और ये वाला आपका इसका ये ऑप्शन होगा, ठीक, ऐसे। ओके, निम्न में से कौन सा कंप्यूटर का कार्य नहीं है? ओके, तो क्या क्या नहीं है कार्य? अच्छा, इनपुट बिल्कुल है, आउटपुट इसका है, प्रोसेसिंग ये है, अंडरस्टैंडिंग, अंडरस्टैंडिंग कहाँ से डेवलप करेंगे जी? ठीक है, यही तो बचा हुआ है, देख लो आप लोग में भी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, फीलिंग्स होनी चाहिए, नहीं तो कंप्यूटर बरोबर हो जाओगे। ठीक, तो ये थोड़ा सा आप ध्यान रखेंगे। ठीक है, अंडरस्टैंडिंग इसका कार्य नहीं है। ठीक, देखो एक बात प्रश्न आएगा, कार्य है और मुख्य कार्य, आने दो रुको मैं बताता हूँ। ठीक, यहाँ पर फंसना नहीं। कंप्यूटर शब्द की व्युत्पत्ति किस भाषा से हुई? तो किस भाषा से हुई है? जर्मन, टर्की, इंग्लिश, ग्रीक। किससे हुई है? तो ग्रीक भाषा से। अभी बताया ग्रीक भाषा कंप्यूटर से बना हुआ है। किससे बना हुआ है? P U T E, compute से बना हुआ है, जिसका मतलब क्या होता है? गणना करना। ठीक है, गणना करना। कंप्यूटर का प्रमुख आधारभूत कार्य क्या है? तो आधारभूत, एक चीज देखिए, प्रमुख जब बोल दे प्रमुख, ठीक है, आधारभूत कार्य, तो ध्यान दीजिएगा, गणना करना, ओके बिल्कुल है। उसके बाद विश्लेषण करना, चित्र बनाना, प्रिंट करना, क्या चीज इसका आधारभूत कार्य है? ठीक है, तो क्या करना, गणना करना इसी का आधारभूत कार्य है, जब पहले बताया था। ठीक है, बेसिक काम जो इसका क्या है, गणना करना। ठीक है, विश्लेषण करना, चित्र बनाना, ये सब काम है। ठीक है, मगर प्रमुख दिया है ना, देखो यही तो मैं बता रहा हूं आपको कि सब प्रश्नों को हमको जानना, जानना और न जानने वाली बात है नहीं, हमको कैसे वहां पर प्रश्न बनाने हैं, एक एक बारीकी से हमको पढ़ने होते हैं। प्रमुख कार्य पूछ रहा है तो प्रमुख कार्य, बाकी प्रिंट करना भी तो काम ही है। ठीक है, आपका चित्र बनाता ही तो पेंट का यूज करते ही है, बट प्रमुख जब बोले तो आप उसी चार में से खोजेंगे कि कौन सा ऑप्शन हो सकता है। ठीक है, उसका देखिए कंप्यूटर द्वारा किस प्रकार की गणना की जाती है, तो किस प्रकार की गणना की जाती है, तो मैथमेटिकल गणना कीजिए तो बिल्कुल सही है, तार्किक, तार्किक लॉजिकल रीजनिंग करता है, ठीक है, बिल्कुल सही है। ठीक, ए और बी ये दोनों आपका आ जाएगा। ठीक, इनमें से कोई नहीं तो होगा नहीं। ठीक, नेक्स्ट देखिए तो कंप्यूटर के भौतिक घटकों को क्या कहा जाता है? देखो मैंने अभी बताया, भौतिक बोल दे, मूर्त बोल दे, तो ये सब हार्डवेयर को बोलते हैं, है ना, हार्डवेयर जो होता है उसको बोलते हैं सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर, ALU, CPU क्या होता है, तो ये आपका हार्डवेयर होगा, ठीक है। सॉफ्टवेयर अमूर्त घटक बोलते हैं, इसको छू नहीं सकते, देख नहीं सकते। A L U arithmetic and logical unit, ये आप सीपीयू के अंदर का भाग है, और सीपीयू कंप्यूटर का तो ब्रेन है, ये तो है ना, ये तो ब्रेन है सीपीयू का, तो इसे बोलेंगे ही नहीं, ठीक है। और ये ए एल अर्थमेटिक लॉजिकल, ये लॉजिकल रीजनिंग के लिए काम आता है, सीपीयू के अंदर का भाग है। दो भाग होते हैं, एक एयू होता है, एक एएलयू होता है, ठीक है। तो उसका मतलब जब सीपीयू पढ़ेंगे तब देख। कंप्यूटर के भौतिक घटक के रूप में जाना जाता है, किसको जाना जाता है भाई? अभी बताया भौतिक घटक वाले हार्डवेयर को, किसको? हार्डवेयर को। तो इस तरह से आप क्वेश्चन बना सकते हैं। ये आए हुए प्रश्न है, मैं बता, फिर से बता रहा हूँ, अगर आपसे बन रहे हैं टॉपिक पढ़ने के बाद तो देखिए आपकी तैयारी सही डायरेक्शन में है, और नहीं तो फिर से आपको एक बार वीडियो देखने की जरूरत है, ठीक, ओके। सार्थक आंकड़ा को कहा जाता है, सार्थक आंकड़े को क्या कहते हैं? आंकड़ा कहते हैं, ज्ञान कहते हैं, अभिषेक। देखिए सार्थक आंकड़ा यानी जब आंकड़े को जमा देंगे तो हम क्या कहेंगे? सूचना कहते हैं, ठीक है। आंकड़ा डेटा वाला। ज्ञान किसको कहेंगे? जब इस सूचना यानी इंफॉर्मेशन को जब आप व्यवहारिक रूप से प्रयोग करते हैं उसको हम लोग ज्ञान कहते हैं, याद रखना, ठीक है, जिसका प्रयोग हम लोग करते हैं, ओके। तो सार्थक आंकड़े को हम लोग ये कहते हैं। और अपरिष्कृत वस्तुओं को क्या कहते हैं? तो अपरिष्कृत मतलब जमा हुआ नहीं होता, उसको क्या बोलते हैं हम लोग? डेटा कहेंगे, है ना। मतलब अपरिष्कृत मतलब जो इंफॉर्मेशन जमी हुई नहीं है, अव्यवस्थित है, उसको हम लोग क्या कहेंगे? डेटा के नाम से जानते हैं, ओके। कंप्यूटर प्रोसेस का मुख्य लक्ष्य डाटा को खाली स्थान में बदलना है, फाइल में, टेबल में, सूचना में, ग्राफ में। क्या काम है उसका, जैसे पता है प्रोसेस करने के बाद वो करना क्या चाह रहा है, वो अव्यवस्थित डेटा को जमाना चाहता है, सूचना इंफॉर्मेशन बदलना चाहता है, बिल्कुल। तो ये याद रखिएगा, ये सूचना इसका मुख्य काम, ठीक है। कंप्यूटर का मूर्त घटक, या याद रखिएगा मूर्त घटक, मूर्त घटक यानी जो दिखता है, मूर्ति, ऐसे नहीं याद होगा तो मूर्ति बनता है, मूर्ति, तो मूर्ति मतलब भौतिक हो गया, कौन सा होगा? हार्डवेयर। क्या हो जाएगा ये? हार्डवेयर, ठीक है, ओके। उपयोगी जानकारी प्राप्त करने के लिए डेटा से परिणाम तैयार करने की प्रक्रिया खालिस्तान रूप में जाना जाता है। स्टोरेज, आउटपुट, प्रिंटिंग, इनपुट। उपयोगी जानकारी प्राप्त करने के लिए डेटा परिणाम तैयार करने की प्रक्रिया को खालिस्तान कहते हैं। तो क्या बोलते हैं भाई? ये डेटा के परिणाम तैयार करने की प्रक्रिया को स्टोरेज, आउटपुट, प्रिंटिंग, आउटपुट बोलते हैं, ठीक। क्या बोलेंगे? आउटपुट। उपयोगी जानकारी प्राप्त करने के लिए डेटा के परिणाम तैयार करने की प्रक्रिया आउटपुट कहलाती है ना। जो प्रदान करता है, कैसे प्रदान करेगा तो क्या कहलाएगा? आउटपुट कहलाएगा। देखो उपयोगी जानकारी आपको मिल गई है, डेटा के परिणाम को तैयार करने की प्रक्रिया क्या कहलाएगी? आउटपुट। मतलब डेटा को आपको प्राप्त करना है तो आउटपुट कहलाएगा, ठीक है। उसका देखिए निम्न में से कौन सा एक कंप्यूटर का प्रमुख भाग नहीं है? तो सीपीयू बिल्कुल है, यूपीयू आपका, अच्छा ये इसमें देखो तो प्रमुख भाग नहीं है बोल रहा है ना, भाग तो सभी होंगे, ठीक है। जैसे आपका सीपीयू है बिल्कुल है, आपका एएलयू है, अभी बताया अर्थमेटिकल लॉजिकल एएलयू है, आपका यूपीएस, यूपीएस और ये क्या है आपका सीयू कंट्रोल यूनिट। एक चीज देखिए, प्रमुख भाग कहने का मतलब है ऐसा भाग जिसके, जिसका इंपॉर्टेंस बहुत हो, जिसके बिना काम ना चले, ओके, वो प्रमुख हो जाएगा। और भाग तो सभी हैं, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है कि भाग नहीं है। तो प्रमुख भाग की बात करें, देखो सीपीयू तो उसका ब्रेन है, और ब्रेन के ही दो पार्ट मैंने अभी बताया, ठीक है, अगर अभी सीपीयू पढ़ेंगे तो और क्लियर हो जाएगा। एएलयू होता है और आपका सीयू कंट्रोल यूनिट होता है। तो कंट्रोल यूनिट के बिना तो काम ही नहीं चलेगा ना, इससे इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट इसके बीच का है सी कंट्रोल यूनिट। ये UPS uninterrupt power supply, uninterrupt power supply होता है। देखो ऐसे कंप्यूटर के साथ देखना, कहीं कहीं एक तो बॉक्स होता है, ठीक है, वो समझ लो इन्वर्टर है, लाइट और गोल हो गया ना, तो लाइट गोल हो गया तो क्या करेगा, दस मिनट पंद्रह मिनट वो कंप्यूटर को चला सकता है, तो लगाते हैं यूपीएस, ठीक है। तो यूपीएस हुआ तो ये जरूरी नहीं, कई बार देखना कई लोग नहीं लगवाते, जा बंद हो गया बंद हो गया, जा, ठीक है, बंद हो जाए। ऐसे कौन सा गेम ही तो खेल रहे थे, है ना, गेम नहीं जी, गेम खेलेंगे तो लॉस हो जाता है ना उसमें। हाँ मूवी तो देख रहे थे, फिर से चालू कर लेंगे, ओके। गेम में क्या होता है, जीते रहते हैं ना तो फिर शुरू हो जाता है, तो यूपीएस गेम खेलने वालों के लिए जरूरी है, ओके। बट किसके लिए, वो पिक्चर उच्चर देखते हैं, गाना वाना सुनते हैं, उनके लिए नहीं लगाते जाओ। तो यूपीएस अनइंटरप्ट पावर सप्लाई ये महत्वपूर्ण भाग नहीं है, ठीक है। तो ये आपका आंसर होगा, ठीक। इसको मैं मार्क कर देता हूँ, ठीक। उसके बाद किसी भी कंप्यूटर सिस्टम का ब्रेन, मस्तिष्क किसको कहते हैं, तो सब जानते हैं, control unit, arithmetic unit, storage और सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। सीपीयू का full form central processing unit होता है, ये बहुत बेसिक है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ठीक है। तो ये प्रोसेस करता है ये। उसके बाद आपका देखिए, निम्न में से कौन सा कंप्यूटर का उपकरण नहीं है, keyboard, monitor, printer, hard disk drive, ठीक है। तो एक कंप्यूटर का उपकरण नहीं है कीबोर्ड, कीबोर्ड के बिना आप काम नहीं चला पाएंगे, आपको क्या मिलेगा, ये आपको मिलेगा। तो ये क्वेश्चन आया था, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। वैसे तो भाग है, एक कंप्यूटर का उपकरण नहीं है, कीबोर्ड के बिना आपको इनपुट देते नहीं मिलेगा, मॉनिटर के बिना दिखेगा नहीं, हार्ड डिस्क तो उसके अंदर रहता है। एक आंसर हो गया प्रिंटर, ठीक है। जरूरी नहीं है प्रिंटर लगाओ, ठीक है, क्योंकि आउटपुट के रूप में आपको मॉनिटर के रूप में दिखता है। अगर आपको हार्ड कॉपी चाहिए आउटपुट का तो आपको प्रिंटर की जरूरत पड़ती है, ठीक है। मगर ऐसा नहीं है कि प्रिंटर के बिना आपको परिणाम नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो परिणाम आपको मॉनिटर में भी मिल सकते हैं। अगर उसकी हार्ड प्रति चाहिए आपको तो आपको प्रिंटर की जरूरत पड़ती है। तो ये आपका उपकरण महत्वपूर्ण उपकरण नहीं है, ठीक है। ये ऑप्शन आ चुका है, ले चुका है। कीबोर्ड तो है ही है, हार्ड डिस्क के बिना, हार्ड डिस्क में स्टोरेज डिवाइस है तो ये तो बहुत इंपॉर्टेंट हुआ, ठीक है। और मॉनिटर तो आउटपुट के रूप में काम आता है, ठीक है। निम्न से कौन सा कंप्यूटर का एक गुण नहीं है, देखिए भावना, अनुभूति, त्वरता, मंदता। देखो आप इंग्लिश देखेंगे तो आपको बन जाएगा, ठीक है। आपका फीलिंग्स इसमें नहीं आएगा, फीलिंग्स इसमें नहीं होती है, ओके। भावना, इमोशंस, इमोशंस भी नहीं होते हैं जी। कंप्यूटर का एक गुण, कंप्यूटर का एक गुण है, ओके सॉरी, ठीक। ये आपका कौन कौन सा हो जाएगा, देखिए एक होगा भावना बिल्कुल नहीं होता, अनुभूति फीलिंग्स नहीं होती है, ठीक है। मंदस्वता ये भी नहीं होता, ये कौन सा होगा आपका तत्परता, तत्परता मतलब होता है जल्दी, बहुत फास्ट कैलकुलेशन बहुत फास्ट करता है, तो तत्परता इसका गुण है। आपका इमोशंस उसमें नहीं होते हैं, यही चीज़ मैंने पहले बताया, अंतर होती है। अनुभूति फीलिंग्स वो कर नहीं सकता है। आपका डुलने से आपका मंद स्वप्नता यानी स्वप्न नहीं देख सकता है, स्वप्न वगैरह नहीं देख सकता है, ठीक है, उसको मतलब ही नहीं स्वप्न से, ठीक। हम ही लोग सपने देख देख के बर्बाद, ठीक। तो ये याद रखिए, तत्परता जो है, तत्परता ये इसकी गुण है, इसका एक एक क्वालिटी है, तत्परता है, गति है, ठीक है, विश्वसनीयता है, मैं लिख देता हूँ, गति इसका एक गुण है, ठीक, तत्परता है, तत्परता है, तत्परता, उसके अलावा विश्वसनीयता, ठीक है, विश्वसनीयता मतलब त्रुटि है, जैसा आप डेटा अगर सही दिए हैं तो आउटपुट भी आपको सही मिलेगा, तो विश्वसनीयता इसका एक गुण होता है, तत्परता होता है और आपकी गति इसकी एक गुण होती है, तो इसमें से आपका तत्परता आपका ये हो जाएगा, ठीक है। बाकी तो नहीं होता, स्वप्न दे-, देखता है, फीलिंग्स नहीं होती, इमोशंस नहीं होते, इमोशन नहीं होते, इमोशन होते तो सोचो कैसे होता फिर, ठीक है। कंप्यूटर का ट्रांसफार्मर बन जाता था। कंप्यूटर का उपयोग बिजनेस, आपका बिजनेस अनुप्रयोग के लिए अट्रैक्टिव है क्योंकि इसका कारण शुद्धता है, विश्वसनीयता है, गति है, इनमें से सभी है। देखो बता दिया अभी, इनमें से सभी है क्योंकि ये कंप्यूटर का उपयोग, इसका शुद्धता उसकी बहुत अच्छी क्वालिटी है, विश्वसनीयता विश्वसनीय होता है, अगर डेटा गलत दिया तो आपका आउटपुट भी गलत मिलेगा, उसका दोष नहीं है। उसके बाद आपकी गति इसमें होती है, तो ये तीनों चीजें आपको होंगी, इसमें से सही आंसर आएगा, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं, कंप्यूटर का उपयोग करने का यह लाभ है कि कंप्यूटर बहुत तेज होता है, बिल्कुल, और बड़ी मात्रा में डेटा स्टोर करता है, ये भी सही है। जब इनपुट गलत हो तब बड़ी मात्रा में डेटा स्टोर कर सकते हैं, ये तो आपका नहीं लग रहा है क्योंकि गलत दोगे। कंप्यूटर अमन ने तैयार किया गया है, उपरोक्त सभी, उपरोक्त सही नहीं आएगा, ये आएगा, ठीक है। क्या आएगा, कंप्यूटर बहुत तेज होता है और बड़ी मात्रा में आपका डेटा को स्टोर कर सकता है, आप आपका सेकेंडरी मेमोरी लगा के बहुत ज़्यादा स्टोर कर सकते हो डेटा को, ठीक है। बाकी तो गलत है क्योंकि इनपुट गलत होगा तो ये बड़ी मात्रा में डेटा स्टोर करेगा, ये भी तो गलत है क्योंकि गलत दोगे तो गलत ही परिणाम आएंगे। उसके बाद कंप्यूटर अन्वय तैयार किए गए हैं, अन्वय मतलब बिना बिना उद्देश्य के तैयार किए, ये भी गलत बात है, ठीक है। इनमें उपरोक्त सही तो आ ही नहीं सकता, एक गलत हुआ तो सब गलत हो गया, ये वाला आंसर आएगा, ठीक। इनमें से कौन से कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जहां कंप्यूटर महत्वपूर्ण रोल अदा करता है? शिक्षा में बिल्कुल करता है, ठीक है, अभी पढ़ा ही रहे हैं वैसे। अच्छा, विज्ञान में वो भी जरूरी है, ठीक। उसके बाद स्वास्थ्य में बिल्कुल, उसके बिना तो बहुत सारे स्वास्थ्य में कई चीज़ें हैं बिना कंप्यूटर के हो ही नहीं पाती हैं, ठीक है, आप सभी जानते ही हैं। और उपरोक्त सभी, क्या आ जाएगा, उपरोक्त सभी, ठीक है। तो बहुत ईजी प्रश्न आते हैं, इनमें से कोई से एक कंप्यूटर की प्रमुख क्रिया नहीं है। इनपुट करना बिल्कुल है, डेटा प्रोसेसिंग, डेटा संग्रहण, डेटा विश्लेषण, डेटा विश्लेषण इसकी क्रिया महत्वपूर्ण जो है, प्रमुख क्रिया नहीं होती। तो इतना आपको याद रखना है। ये हमारा बेसिक से रिलेटेड सारे प्रश्न हो गए। इसी तरह से नेक्स्ट हम लोग क्लास में जनरेशन करेंगे और इससे रिलेटेड बहुत सारे प्रश्न हैं उसको हम लोग क्लियर करेंगे। उम्मीद करता हूँ आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा, इसको हम लोग कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। और कोई भी अगर आपको समस्या हो तो आप इस पर कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.